मुख्यमंति विश्ण देव साई ने हिंदी दिवस पर बड़ी घोशना की है उन्होंने कहा कि अब राज्य के शास्की मेडिकल कॉलेज में हिंदी में भी पढ़ाई होगी जहां इसी सत्र से मेडिकल कॉलेज में हिंदी पुस्तकों का वितरन शुरू होगा हिंदी में चिकिस्था सिक्षा उपलब्द कराने से ग्रामिन अंचल के शात्रों को इसका फायदा मिलेगा मुख्यमंतिनी राजधानी सित अपने निवास काहले में स्वास्वंति शाम बिहारी जैसवाल की उपस्थिती में पत्रकारों को सम्मोधित करते हुए कहा कि हमारी सरकार ने ये निर्ने लिया है कि MBBS की पढ़ाई की विवस्था भी हम हिंदी में करेंगे इस साल के प्रतम सत्र 2024-25 में MBBS की पढ़ाई की सुविदा हिंदी में भी उपलब्द होगी इसके लिए छात्र छात्राओं की संख्या नुरूप आवशक पुस्तक उबलब्द कराने के निर्देश स्वास्त विभाग को दे गए है CM विश्टु देव साय की घोशना को लेकर आये में के पढ़ादिकारी डॉक्टर राकेश गुपता ने कहा कि भार्दी चिकिस्सा सिक्षा का स्तर पूरे विश्व में अध्विती है चिकिस्सा सिक्षा की भाषा का माध्यम बगएर तयारी के बदलना अनुचित है 36 गड़ के डॉक्टर राश्टी मानकों को प्राव्द नहीं कर पाएंगे आज के प्रे स्वार्ता में उपस्थिक हमारे छत्तिगड के स्वास्त मंत्री शरी स्याम विहारी जैसवाल जी पंकर ज्ञा जी और सभी मेडिया के साथी ना आज हिंदी दीवस है समस्थ शत्तिगडवासियों को मेरी तरफ से हिंदी दीवस की बहुत-बहुत बधाई शुपकामना है और आज हमारी सरकार एक बड़ा निर्ने ले रही है हिंदी दीवस मनाने की सारफक्ता तभी होगी जब हम सासन प्रसासन और सिक्षा के हर इस्तर पर हिंदी को लागू करेंगे हिंदी में कामकाज करेंगी और इसी करम में हमारी सरकार ने यह निर्ने लिया है कि MBS की पढ़ाई की गोस्था भी हम हिंदी में करेंगे इस साल प्रखम सत्र में MBS की पढ़ाई की सुविधा हिंदी में भी भुपलब्ध होगी इसके लिए छाठ छात्राओं की संख्या अनुरूप आउसक पुस्तक भुपलब कराने के निर्देश स्वास विभा को दिये गए हैं हमारे स्वासमंत्री जी बैठे हैं स्वासमंत्री जी के मारदर्सन में यह काम हो रहा है हम अपनी सिक्षा निति को हर इस्तर पर पुरानी मेकाले की समराजवाती सिक्षा निति से अलग कर रहे हैं हमने छतिरगड में राष्टे सिक्षा निति को पूरी तरह से लागू कर दिया है हमें इस बात की खुशी है कि हमारे यस्वस्वी पुर्धान मंत्री श्री नरेन मोदीजे ने फरवरी दो हजार बाइस को उत्तर प्रदेश के उन्नाव की रेली में हिंदी में चिकित्सा सिक्षा उपलब करानी की मनसा जाहिर की थी उसका किर्वानिवन हम करने जा रहे हैं हिंदी में चिकित्सा सिक्षा उपलब कराने का सबसे अधिक लाब हमारे ग्रामेट प्लिस लुवी के छातरों को होगा जो अधिकतर हिंदी मीडियम से होते हैं जो प्रतिभासाली होते हैं लेकिन अंग्रेजी की वज़त से उन्हें चिकित्सा पाठ करम में कुछ दिकतें आती हैं अब यह दिकत दूर हो जाएगी इससे चिकित्सा छाब छातराओं का आधार भी मजबूत होगा और अच्छे चिकित्सा त्यार करने में इससे अधिक मदद मिलेगी माति भासा में सिख्छा दिये जाने पर यह सब्सक्राइब अब मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में भी होगी इस तर किस तर से देखते हैं आप आईये में के आप रादी खारी भी है और एज़ डॉक्टर भी में हिंदी के प्रती समर्पन है वह बहुत अच्छा लगता है लेकिन इस प्रकार का एक्स्परिमेंट मेडिकल प्रोफेशन के साथ करना मुझे लगता है हारा की लिग करने जैसा होगा सारे इंटरनेशन जर्नल, सारी किताबें, सारी पढ़ाई का माध्य हमर्यजी में और ऐसा प्रयोग करके शुराज सिंजी की सरकार मत्यप्रदेश में फेल हो सकी है उन्होंने बहुत लंबी चोड़ी भोष्णाएं की थी कि कोई पढ़ाई हिंदी में होगी लेकिन वो किस सब्सक्राइब या शिक्षकों की राये ले लिजाती, तो ज्यादा अच्छा होता, मुठ्य मंत्री की घोश्टा परवान चड़ेदी इसमें बहुत इसमें बहुत लगए ना को चाहिता है